नमस्कान, स्ट्रीट वेस नीज्स में आपका स्वागत है, मैं हूँ प्रादीमा साथ, आईए बटे आज की तमाम ख़वरों की आओ दुमका के नक्सल प्रभावित सिकाडी पाड़ा थाना छेतर में रभी बार की रात 20 पोटकों का जाक राबरा मत क्या गया है इन 20 पोटकों ने रात के अंधिरे का फाइदा उठा कर एक पिकप वैन में नारियल के बोरे के नीचे छुपा कर पश्रिम बंगाल की और ले जाया जा रहा था लेकिन जैसे ही पुलीस को इसकी सूचना मिली तो पुलीस ने पिकप वैन का पीछा किया इस दुरान दुमका रामपूर हाट मुख मार्ग पर मोहूल पहाड़ी के पास एक तीखे मोड पर तेज रफतार से भाग रहा बिसफोटकों से भरा पिकप वैन आन्यांतरित होकर पलट गई पुलीस ने जब पिकप वैन की जाच की तो वैन में नारियल के बोरे के नीचे छुपा कर रखी गई भारी मातरा में बिसफोटक बरामत क्या गया जानकारी के मुताबिक वैन से करीब 20,000 पीस जलेटिन और 5000 पीस डेटोनेटर बरामत क्या गया है हलाकि इस पूरी कारवाई के दुरान मौके से पिकप वैन के ड्राइवर और खलासी के फरार हो जाने की सूचना है मामले की गंभीरता को देखते वे दुमका SDPO नूर मुस्तफा अंसारी मौके पर पहुंचे साथ ही सिकाड़ी पाड़ा थाना परभारी सुसील कुमार भी अपने टीम के साथ वाहन की जाच में जुट गया SDPO नूर मुस्तफा अंसारी ने कहा कि सूचना मिली थी कि मैजिक वाहन में लाद कर विस फोटक ले जाया जा रहा है हम लोग इसकी कई बिन्दियों पर जाच कर रहे हैं कि या बैध है या फिरा बैध इसकी जाच की जाएगी इसके अलावा इसे कहा पहुंचना था कौन सामिल है इन सभी बातों की तफ्तिस की जा रही है क्या भरा हुआ था आज दुमका के सिकारी पड़ा तना ख्यत्र में गुप शुचना मिली थी कि कहीं से विस फोटक कदार एक गाड़ी आ रही है उसी के करम में हम लोग जाच लग चेटी रजवाय से और उसी में एक पीशव कहना आ रहा है जो आने इंटेरित होकर के टायर फट गया है वो गाड़ी जो है कि पलट गई है और इसी को हम लोग किरान से उठवा रहे हैं और समान जो भी उसमें पदार्थ होगा उसको हम ल से बार है हर बिंदू पर हम लोग जाच कर रहे हैं और आगे जो भी होगा उसको आपको को एसको कर दिया जाए और जो भी समें सनलिप्त लोग है उन्हें पर कारवाई की जाएगी वह इसमें क्यास दर्श क्याएं डेटूनेटर और जिलेटिन है भारी मात्रा में पूरे सब्सक्राइब करना ना भूले धानेबाद